अठारह देखो, कह रहा है यदि ए जिसका निर्देशांक दिया ए कॉमा बी और बी जिसका निर्देशांक है सी कॉमा डी को मिलाने वाली रेखा खंड मूल बिंदु पर समकोण बनाती है तो सिद्ध करिए A C plus B D बराबर ज़ीरो। चलिए देखते हैं इसको, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल है और अच्छा भी क्वेश्चन है। चलिए मैं यहाँ पे निर्देशांक अक्षों को ले लेता हूँ, ये एक्स अक्ष हो गया, एक्स एक्स डैश, और यहाँ वाई और ये वाई डैश, वाई अक्ष हो गया। चलिए अब देखते हैं, यहाँ पे मैं दो बिंदु लेता हूँ, एक ए बिंदु लेता हूँ जिसका निर्देशांक है ए कॉमा बी और दूसरा बिंदु कहीं पे बी है, कहीं पे भी हो सकता है वह, मान लो इधर है, जो भी है कहीं भी है, ठीक है, ए बी है जिसका निर्देशांक है सी कॉमा डी। अच्छा, इन दोनों को मिलाने वाली रेखाखंड जो है ना मूल बिंदु पर समकोण बनाती है, मूल बिंदु पर समकोण बनाती है, 90 डिग्री का कोण बनाती है, मतलब यहाँ 90 डिग्री बनता है, ठीक है। चलिए तो मान लेते हैं, माना माना ए ए कॉमा बी तथा बी सी कॉमा डी को मिलाने वाली रेखा, को मिलाने वाली रेखा, मिलाने वाली रेखा मूल बिंदु, मूल बिंदु ओ जिसका निर्देशांक क्या होगा zero comma zero, zero comma zero पर समकोण बनाती है, समकोण बनाती है, समकोण बनाती है, ठीक है। अच्छा, जब समकोण बनाती है तो यहाँ से मैं चाहूं तो एक काम कर सकता हूं, ए बी स्क्वायर बराबर यानी कि कर्ण का स्क्वायर बराबर O A square plus O B square, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ऐसे कर सकते हैं ना पाइथागोरस से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से ऐसा लिख सकते हैं ना। चलिए आपके क्वेश्चन के अनुसार ही चल रहा हूं, तो ए बी स्क्वायर के लिए दूरी सूत्र लगाओगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए माइनस सी का होल स्क्वायर और प्लस बी माइनस डी का होल स्क्वायर। अच्छा, ओ ए स्क्वायर तो मूल बिंदु से किसी बिंदु की दूरी इनके क्या हो जाएगा, आप यहाँ पे कर दोगे A square plus B square, ठीक है। आप दूरी सूत्र जानते हो ना, मूल बिंदु से किसी बिंदु की दूरी root under x square plus y square, तो जब यहाँ स्क्वायर लग जाएगा तो ये तो रूट हट जाएगा ना, ये रूट हट जाता है, समझ गया ना, ये रूट हट गया, यानी simple x square plus y square, यानी यहाँ इसका निर्देशांक ए और बी है तो A square plus B square हो जाएगा, और उसी तरह से मूल बिंदु से इस बिंदु की दूरी C square plus D square, या फिर आप दूरी सूत्र भी लगा सकते थे या जीरो जीरो लेकर, है ना, ए माइनस जीरो का स्क्वायर और बी माइनस जीरो का स्क्वायर, तो वही आता, समझ रहे ना बात को। चलिए यहाँ फॉर्मूला लगाते हैं, ए माइनस बी का whole square, A square minus two A C plus C square, B square minus two B D plus D square, और बराबर में A square plus B square plus C square plus D square, ये चारों तो कट जाएँगे ना, C square C square B square D square सब कट जाएँगे।
कट गए। अच्छा इन दोनों में से मैं माइनस का टू कॉमन कर लेता हूँ तो A C plus B D बराबर ज़ीरो, यह चल जाएगा भाग में तो ज़ीरो से भाग करेगा माइनस हो तो ज़ीरो ही हो जाएगा, यानी A C plus B D बराबर में ज़ीरो साबित हो गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन।